हेलो एवरीवन, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains Hindi पर। Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हिंदी माध्यम की कक्षा सातवीं से लेकर कक्षा बारहवीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। ये पाठ्यक्रम आपके सीबीएसई, एनसीईआरटी और दूसरे स्टेट बोर्ड के अनुसार होता है। यहां पर आपको किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना होता है, ना ही कोई सब्सक्रिप्शन परचेज करना है। सभी वीडियोज आपको मिलते हैं बिल्कुल निःशुल्क, वो भी क्वालिटी कंटेंट और बेस्ट फैकल्टीज के साथ। अब बात करते हैं कि इस वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे। तो इस वीडियो का टॉपिक होगा मुद्रा विनिमय का एक माध्यम है। हमने पिछले वीडियो में परिचय देखा था कि मुद्रा और साख क्या है, साथ ही साथ ये देखा था कि हम कौन-कौन से टॉपिक आगे कवर करने वाले हैं। तो उसी में अगला टॉपिक है आपका मुद्रा विनिमय का एक माध्यम है। ये टॉपिक है कक्षा दसवीं के अर्थशास्त्र के अध्याय तीन का, जिसका नाम है मुद्रा और साख, है ना। चैप्टर नंबर तीन है जिसमें हम money and credit के बारे में बात कर रहे हैं। उसी के अंतर्गत हम मुद्रा विनिमय का एक माध्यम इस पर बात करेंगे। अब विनिमय क्या कहलाता है, तो पहले हम विनिमय जानेंगे, फिर विनिमय के बाद हम बात करेंगे मुद्रा विनिमय का माध्यम कैसे हुआ। एक एक करके मैं थोड़ी सी बातें आपको आ, मतलब आ, हो सकता है टॉपिक से थोड़ी सी आगे की बातें मैं यहां कर लेता हूं, फिर अपन एक एक करके बात करते हैं। देखिए विनिमय का मतलब क्या है, मान लीजिए कि आपको कोई चीज खरीदनी है, कोई भी चीज, मान लीजिए एक टोकरी है, ऐसा बना लेते हैं कुछ। मान लीजिए कि एक टोकरी है एक, और इसमें कुछ चीजें भरी हुई हैं। क्या भरी हुई हैं? अपन मान लेते हैं कि इसमें कुछ फल वल रखे हुए हैं, है ना, ऐसे कुछ फल वल रखे हुए हैं। और एक व्यक्ति है, ये व्यक्ति मान लेते हैं कि व्यक्ति है ए, और एक व्यक्ति है जिसके पास कुछ गेहूं की पोटली है, कुछ इस तरीके से मान लेते हैं, और इसमें क्या है, गेहूं भरा हुआ आपको दिख रहा है। ये क्या है, गेहूं है। और ये क्या है, फल या सब्जियां है ना, ये क्या है, फल या सब्जियां है। समझने वाली बात यह है कि ए और बी इनके पास अब इसको जरूरत है, अगर हम देखें कि इसको जरूरत है, ये चाहता है कि हमको फल मिल जाए, इस, ये क्या चाहता है, फल चाहता है ना, फल को चाहता है, लब वाला चाहता नहीं, वांट वाला चाहता है ना, फिर वो लब वाला कर लो, फिर वो फल मतलब उसकी इच्छा है कि फल आ जाए, और इसकी इच्छा है कि इसके पास क्या आ जाए, गेहूं आ जाए। ये क्या चाहता है कि इसके पास गेहूं आ जाए। अब ये दोनों फल और गेहूं की जो बात हुई कि वो चाह रहा है कि उसको फल मिल जाए, चाह रहा है कि इसको गेहूं मिल जाए, ऐसी बात है। अब इसमें क्या होगा कि इनको दोनों चीजों को आदान प्रदान करना पड़ेगा। मतलब क्या हो गया, मतलब ये हो गया कि ये इसको फल दे देगा और ये इसको गेहूं दे देगा। इस चीज को क्या कहते हैं, वस्तु विनिमय, है ना, जो एक्सचेंज हो गई चीज, मतलब क्या हो गई, वस्तु विनिमय। लेकिन एक दिक्कत है कि इसमें जो जो इसके पास फल है, इसको ऐसे व्यक्ति को ढूंढना पड़ेगा जिसके पास गेहूं होंगे, और गेहूं वाले को ऐसे व्यक्ति को ढूंढना पड़ेगा जिसके पास फल होंगे। तो जब ये वस्तुओं का आदान प्रदान हुआ तो इसको क्या कहते हैं, विनिमय कहते हैं।
विनिमय वाली बात समझ में आ गई। विनिमय कहते हैं मतलब आपको अगर फल चाहिए है तो आपके पास गेहूं वाला व्यक्ति मिल जाए तो आप ऐसे दो चीजें आपस में जब बदलेंगे वो क्या हो जाएगा, विनिमय या उसको एक्सचेंज कह कर लेंगे या एक्सचेंज कह देंगे। तो उसी में हमारे टॉपिक में क्या है, मुद्रा विनिमय का एक माध्यम है। तो विनिमय वाली बात समझ में आ गई। मुद्रा हम जान चुके हैं, मुद्रा क्या कहलाती है, पैसा वगैरह कुछ कहलाती है, जिसके बदले में हम चीजें बदलते हैं उसको मुद्रा कह सकते हैं। माध्यम आप समझते हैं कि मीडियम कहलाता है। तो मुद्रा का इस्तेमाल अगर आप देखेंगे हमारे रोजाना के जीवन में बहुत बड़ी मात्रा में होता है ना, बहुत ज्यादा मात्रा में आप देखें हर चीज में। आप किराने की दुकान पर गए, बोले भैया पेस्ट खत्म हो गया देना, बोले दस का नोट दो। आप गए बोले दो ठो टॉफी देना, बोले बीस का नोट दो। तो ये क्या है, यहां पर आप देख पा रहे हैं कि हर एक चीज आपको ऐसे नहीं मिलती है कि आप लेकर गए बोले हमारे यहाँ ये खराब बल्ब थे ये ले लो, आप कुछ अच्छा वाला दे दो, ऐसे कुछ नहीं हो रहा है। मतलब क्या है कि उसकी कीमत लगाई जा रही है, या तो पैसा आप दे दो या कोई ऐसी कीमती चीज दे दो तो मिल जाएगी। सामान्य तौर पर आज की डेट में हम बात करें तो पैसे से ही बात हो रही है, बिना पैसे की बात नहीं हो रही है। समझ में आई बात कि आपको यहां पर पैसा देना पड़ेगा। आपने अगर पैसा दिया, हाँ, आपने पैसा दिया कि भैया ये पैसा ले लो और ये घी हमें चाहिए है, मान लो घी का डिब्बा, तो बोलेगा कि भाई पांच सौ रुपए दो, छह सौ रुपए दो, पैसा देना पड़ेगा। तो हम अपने आसपास रोजाना में देखें, आसपास रोजाना की जिंदगी में देखें तो मुद्रा का बहुत आप चलन देखें, बहुत बड़ा हिस्सा मुद्रा का प्रचलन आपको दिखेगा कई सारी चीजों में, खरीदने में, बेचने में, बस का किराया देने में, समोसा खाने में, चाय पीने में, हर चीज में आपको क्या मिलेगा, यहां पर मुद्रा का प्रचलन दिखेगा। ये दिखेगा वाली बात क्या की गई कि आप यहां पर इसको देख पाएंगे। मुद्रा देने के कई सारे तरीके हो सकते हैं। आप आजकल क्यूआर कोड के माध्यम से पेटीएम, फोन पे का उपयोग करके कर सकते हैं, गूगल पे का उपयोग करके कर सकते हैं, या डिफरेंट वॉलेट है उनका उपयोग करके कर सकते हैं। किराना दुकान पर आप पेमेंट करते हैं, लोहा खरीदना तो पेमेंट करते हैं, सीमेंट खरीदना तो पेमेंट करते हैं, या कुछ भी कहीं हमें कुछ खाना पीना है तो पेमेंट करते हैं। सब जगह आपको मुद्रा का प्रचलन देखने को मिलेगा। अब मुद्रा का उपयोग क्या है, तो आप देखें मुद्रा का उपयोग, मुद्रा के जरिए वस्तुएं खरीदी और बेची जाती हैं, मुद्रा के बदले सेवाएं भी प्रदान की जाती हैं। क्लियर। अब ये आ जाते हैं यहां पर, अभी हम यहां क्या कर रहे थे कि वस्तुओं के बदले में वस्तु कर रहे थे। अब क्या हो जाएगा, अगर मैं बात करूं यहां पर कि अगर अपन बात करें यहां पर कि ये विनिमय जो हो रहा है, ये फल आपको खरीदना है ना, अगर ये फल आपको खरीदना है तो आप क्या कर सकते हैं, आप एक काम कर सकते हैं कि आपके पास कुछ कैश होना चाहिए, कुछ मुद्रा। मान लीजिए कि आपको फल खरीदना है, कोई भी व्यक्ति आया, इसने क्या किया, अब अब इसकी गेहूं की इच्छा नहीं रही है ना, अब अपन कह देते हैं कि इसकी इच्छा क्या है, चॉकलेट की, है ना, अपन कह देते हैं फाइव स्टार खाना है इसको, ऐसा कह देते हैं अपन। और इसकी फल की इच्छा नहीं रही, इसको किटकैट खाना है या इसको कोई और टॉफी खानी है, ये वाली खानी है, है ना, वो जो लॉलीपॉप आता है, इसको लॉलीपॉप की इच्छा है। अब क्या करें तो भाई, अब ये फल बेचेगा तो किसको बेचे, पैसे में बेच दे, किसमें बेच दे, पैसे में।
मतलब अपने फल के बदले में ये क्या स्वीकार कर ले, कुछ मुद्रा स्वीकार कर ले, रुपए स्वीकार कर ले, दस रुपए, पांच रुपए, बीस रुपए, और इन रुपए को ले जाकर किसको दे दे, टॉफी वाले को दे दे, चीजें मिल जाएंगी। मतलब अब मुद्रा के माध्यम से आप फल बेच सकते हैं, फाइव स्टार खरीद सकते हैं, मुद्रा के माध्यम से गेहूं बेच सकते हैं, गेहूं बेचने से आपको मिलेगा पैसा और पैसे से आप लॉलीपॉप खरीद सकते हैं। मतलब भारत में या दुनिया भर में कोई भी चीज आप मुद्रा से खरीद और बेच सकते हैं। हमें मान लीजिए बाल कटवाने हैं तो पैसे ले गए और बाल कटवाने वाले के पास पहुंचे और बोले बढ़िया बाल कट काट देना, मसाज कर देना, तो हमने बाल कटवा लिए। वो क्या लेगा आपसे? पैसे। आपके बाल थोड़ी रख लेगा, वो आपसे लेगा पैसे। मतलब पैसे से कोई भी चीज खरीद सकते हैं, कोई भी चीज बेच सकते हैं पैसे के माध्यम से, साथ ही साथ सेवाएं भी खरीदी बेची जाती हैं। क्लियर बात? तो ये बात हो गई हमारी कि भाई हमने देखा यहां पर मुद्रा का उपयोग क्या हो गया। क्या आपने कभी सोचा है कि खरीदार मुद्रा के जरिए, खरीदारी जो होती है वो मुद्रा के जरिए क्यों होती है? तो इसका कारण आपको बहुत सरल सा मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि मुद्रा सर्व जगह व्याप्त है, सबके पास मुद्रा होती है और मुद्रा लेने में किसी को कोई परेशानी नहीं होती, क्योंकि आप जितनी मुद्रा देते हैं वो उतने में ही कहीं दूसरी जगह भी चली जाती है, उतनी ही कीमत की दूसरी जगह भी होती है। जिस व्यक्ति के पास मुद्रा है वह इसका विनिमय किसी भी वस्तु या सेवा से खरीदने के लिए आसानी से कर सकता है। क्यों कर सकता है? जैसे मान लीजिए कि आप दुकान वाले को पांच रुपए देते हैं, आपने पांच का नोट दिया और वो आपको टॉफी देता है। क्यों देता है? कि जो पांच रुपए उस दुकानदार के पास पहुंचे है ना, उस दुकानदार के पास जो पांच रुपए पहुंचे ये आगे भी पांच में ही चलेंगे, कीमत नहीं गिरेगी। तो वो इन पांच रुपए लेकर वो और कोई चीज और खरीद सकता है आगे जाकर, मतलब वो आपको टॉफी बेची है लेकिन हो सकता है वो पांच रुपए से कुछ और खरीद लाए। तो सब जगह पर आप इनसे वस्तु और सेवा को खरीदने के लिए आसानी पैदा कर सकती है मुद्रा, इसलिए इसको क्या कहते हैं कि इसे खरीदारी के लिए मुद्रा का उपयोग करते हैं। इसलिए हर कोई मुद्रा के रूप में भुगतान लेना पसंद करता है, फिर उस मुद्रा का इस्तेमाल अपनी जरूरत की चीजों में खरीदने के लिए करता है। तो सब कोई मुद्रा में खरीदता और बेचता है। देखते हैं यहां पर एक मांग आएगी, एक, एक चीज आएगी। जैसे मान लीजिए कि एक जूता निर्माता का उदाहरण देखते हैं। वह बाजार में जूता बेचकर गेहूं खरीदना चाहता है। जूता बनाने वाला पहले जूतों के बदले मुद्रा प्राप्त करेगा और फिर इस मुद्रा का इस्तेमाल गेहूं खरीदने में करेगा। मतलब क्या हो गया कि अगर मैं यहां पर जूता बना दूं, बना दूं क्या? सही ना बने तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। अब इसको क्या करना है, जूता बेचना है, तो ये जूता किसमें बेचेगा भाई? जो भी पैसा आएगा इसके पास तो वो जूता बेच देगा किसमें, पैसों में। और जो पैसे इसके पास आएंगे इन पैसों का उपयोग कर लेगा किस चीज के लिए कि भाई उसको आ, कोई भी चीज गेहूं खरीदना है, मान लीजिए गेहूं खरीदना है तो वो पैसों का उपयोग कर लेगा। लेकिन अगर ये स्थिति हम पहले ले जाते, पुराने टाइम पर ले जाते तो बड़ी समस्या हो जाती। देखिए कैसे, ये तीन फोटो देख पा रहे हैं, एक ये जूते वाले के है कि आपके पास गेहूं, आपके आपके गेहूं के लिए मैं आपको जूता दूंगा, मतलब ये चाह रहा है, और ये कह रहा है मुझे जूता चाहिए लेकिन मेरे पास गेहूं नहीं है, मुझे जूते नहीं चाहिए, मुझे कपड़े चाहिए। तो आपको क्या ढूंढना पड़ेगा कि इसके पास जूता है और एक ऐसा व्यक्ति मिल जाए जिसके पास गेहूं हो।
और ये जू, जूते के बदले में इसको गेहूँ चाहिए और उस व्यक्ति को गेहूँ के बदले में क्या चाहिए हो, जूता चाहिए हो, तो फिर ये दोनों आपस में मिल जाएँगे और अपनी चीजों को आदान प्रदान कर लेंगे, मतलब वस्तु का विनिमय हो जाएगा। इस स्थिति को क्या कहते हैं, आवश्यकताओं का दोहरा संयोग कहलाता है। इसको कहते हैं डबल कॉन्सिडेंस ऑफ वांट, आवश्यकताओं का दोहरा संयोग। मतलब दो जरूरत के व्यक्ति मिलने चाहिए, जिसको जूता चाहिए है और गेहूँ उसके पास हो, और जिसको गेहूँ चाहिए जूता उसके पास हो। ऐसे व्यक्ति जब मिल जाएँगे तो क्या हो जाएगा, चीजें आदान प्रदान हो जाएँगी। क्लियर? आप देखिए कि जूता निर्माता यदि बिना मुद्रा का इस्तेमाल किए सीधे आ, मतलब किए जूते का सीधे गेहूँ से विनिमय करता है तो क्या समस्या आएगी। उसे गेहूँ उगाने वाले किसान को खोजना पड़ेगा जिसको जूते की आवश्यकता होगी, है ना, खोजना पड़ेगा। ना केवल गेहूँ बेचना चाहता हो बल्कि साथ में जूते भी खरीदना चाहता हो, तो ये ढूंढना पड़ेगा, ये कठिन होगा। और मुद्रा आ गई तो क्या है, बाजार में गए, गेहूँ बेचा, मुद्रा ली, जूते बेचे, मुद्रा ली, दुकान पर गए, जिसको जूते चाहिए उसने जूते लिए, जिसको गेहूँ चाहिए गेहूँ लिए। तो पुराने टाइम पर इस चीज को हम क्या कहते हैं, ये कहलाती है आवश्यकताओं का दोहरा संयोग, डबल कॉन्सिडेंस ऑफ वांट। वस्तु विनिमय प्रणाली में जहाँ मुद्रा का उपयोग किए बिना वस्तुओं का विनिमय होता है, वहाँ आवश्यकताओं का दोहरा संयोग बिल्कुल अनिवार्य है। दोहरा संयोग होना अनिवार्य विशेषता है, नहीं तो वस्तुओं का मतलब एक्सचेंज नहीं हो पाएगा, विनिमय नहीं हो पाएगा। और जहाँ पर ये चीजें होंगी उस व्यवस्था को हम क्या कहते हैं, आवश्यकताओं का दोहरा संयोग कहते हैं। इसकी तुलना में ऐसी अर्थव्यवस्था जहाँ मुद्रा का प्रयोग होता है, मुद्रा महत्वपूर्ण मध्यवर्ती भूमिका प्रदान करती है, आवश्यकताओं के दोहरे संयोग की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे आज के समय में देखिए आप, हमें कुछ भी खरीदना है, पैसा लिया, खरीदा और चले आए। क्या आपको ढूंढना पड़ता कि आप किटकेट लेने गए हैं तो बोले नहीं पहले आ, ऐसा व्यक्ति मिल जाए जो हमसे एक किलो गेहूँ ले ले और उसके पास किटकेट नहीं ढूंढना पड़ता। दुकान पर गए, बोले किटकेट देना, पैसा दिया, चले आए। तो जब मुद्रा का चलन आ जाएगा तो ये दोहरी आवश्यकता, आवश्यकताओं के दोहरा संयोग जो है उसकी जरूरत बिल्कुल खत्म हो जाती है, समाप्त हो जाती है। अब वस्तु विनिमय प्रणाली जो थी, जिसको अब हम अभी देख रहे हैं, जिसको हम कह रहे हैं कि जिसमें आवश्यकताओं के दोहरे संयोग की आवश्यकता होती है, तो उसमें कुछ कमियाँ आती है ना वस्तु विनिमय में, जिसमें मुद्रा का हम यूज नहीं करेंगे। वस्तु विनिमय के लिए दोहरे संयोग की शर्त का, को पूरा करना जरूरी है। धन या मूल्य के संचयन में कठिनाई है, मतलब आप ये तय नहीं कर सकते कि इसका मूल्य क्या है क्या नहीं है, ये बहुत मुश्किल है। अविभाज्य वस्तुओं का विनिमय कठिन है, मतलब जिसको आप बांट नहीं सकते उनका भी विनिमय बहुत कठिन हो जाएगा। वस्तुओं को भविष्य में प्रयोग के लिए संग्रहित करना लंबे समय तक वो भी कठिन हो जाएगा। और सेवाओं का मूल्य निर्धारण व विनिमय में भी कठिनाई होगी कि किस सेवा की क्या कीमत लगाएँ और कैसे उसको हम उसका विनिमय करें। जैसे आप देखिए बहुत सारे लोग पानी के बदले में गेहूँ देना चाहते हैं, बहुत सारे लोग चना देना चाहते हैं, बहुत सारे लोग मक्का देना चाहते हैं। ये क्या है, अब ये पानी वाले की इच्छा है कि ये क्या चाहता है। मान लीजिए पानी के बदले में मक्का गेहूँ चाहता है, तो ये जाएगा इसके पास, तो इसको क्या मिल जाएगा, इसको मिल जाएगा पानी और इसको मिल जाएगा गेहूँ। अगर ये गेहूँ चाहता, पानी तीनों चाहते हैं, लेकिन ये क्या चाहता है, ये गेहूँ चाहे। अगर ये चाहता है कि ये ये ब्लैक कॉफी की तरफ जाएगा, यहाँ पर कॉफी की तरफ जाएगा तो इस तरफ आ जाएगा। अगर मक्का वाला पानी चाहता है और इसकी भी इच्छा मक्के की है, तो जहाँ पर ये इच्छाएँ मिल जाएँगी, मान लीजिए कि ये पानी मतलब ये सब पानी चाह रहे हैं, तो इसने पानी की डिमांड करी और इसने गेहूँ की डिमांड करी, तो क्या हो गई, आवश्यकताओं का दोहरा संयोग है। इसको खत्म कैसे करते हैं? यहाँ पर मुद्रा ला देंगे, आप गेहूँ बाजार में बेचो और बाजार से क्या लाओ? पैसा लाओ, बाजार से पैसा लाओ और पैसे से क्या खरीद लो? पानी खरीद लो। समझ में आई बात? तो मुद्रा क्या करती है? आवश्यकताओं का जो दोहरा संयोग होता है उसको समाप्त कर देती है। तो इस प्रकार से हमने ये अपना टॉपिक जो था उसको कंप्लीट कर लिया है। हमने देख लिया है कैसे मुद्रा विनिमय का माध्यम होती है, हमने जाना कि मुद्रा की आवश्यकता क्यों है। आप समझ सकते हैं कि आज अगर हम मुद्रा को हटा देते हैं तो आपको कोई भी चीज खरीदने में कितनी कठिनाई हो सकती है। इस चीज की आप कल्पना भी कर लीजिए। सोच लीजिए कि आपको कहीं फुल्की खाने जाना है और उसने बोल दिया घर से दो किलो आलू लेके आना और पांच रोटी लेके आना, तब आपको पांच फुल्की पिलाएंगे। अभी कितना आसान है, हमने अपना पर्स डाला, कुछ पैसे लिए और बाजार में निकल गए, कुछ भी खरीदा, कुछ भी खाया, कुछ भी पिया, पेमेंट करते चले गए। पहले जब वस्तु विनिमय प्रणाली चलती थी तो उसमें आप कुछ भी खरीद सकते नहीं थे, कुछ भी आप आ, खा पी सकते नहीं थे, क्योंकि अगर आप कुछ कर रहे हैं तो साम, आपके पास जो कुछ है किसके बदले में करेंगे, आपके पास कुछ है तो सामने वाला आपको कोई सेवा दे रहा है या कोई सामान दे रहा है तो उसको वो चीज पसंद आनी चाहिए, आवश्यकताओं का दोहरा संयोग होना चाहिए। तो यहां पर हमने बस जो मुद्रा है उसके विनिमय के बारे में बात की। Magnet Brains जाना जाता है अपनी हाई क्वालिटी एजुकेशन के लिए, मतलब कि आपको यहां पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना है और यहां पर क्वालिटी के साथ कंप्रोमाइज नहीं होता है। आपको ये वीडियो कहां मिलेंगे, तो सारे वीडियो आपको मिलते हैं Magnet Brains के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। इसके अलावा Magnet Brains की ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com पर और हमारे एप्लीकेशन के ऊपर, है ना। तो एप्लीकेशन, वेबसाइट और यूट्यूब सब जगह आप हमारे वीडियो देख सकते हैं बिल्कुल निःशुल्क। Magnet Brains बहुत सारे कोर्स ऑफर करता है जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं, कोई पेमेंट आपको नहीं देना है। स्कूली शिक्षा के लिए हिंदी इंग्लिश माध्यम, फिर एनटीएससी ओलंपियाड, फिर आपकी entrance exam CUET, IIT, NEET, इसके लिए, फिर डिफरेंट स्टेट बोर्ड के बारे में, फिर आपकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए सब कुछ फ्री है, आपको कोई पेमेंट नहीं करना है। आप हमसे जुड़ सकते हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर और टेलीग्राम के माध्यम से। यहां पर आप सर्च करेंगे Magnet Brains तो आप Magnet Brains को पाएंगे, वहां पर हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। ये वीडियो आप देख रहे हैं Magnet Brains के Hindi channel Magnet Brains Hindi पर, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कमेंट में जाकर आप हमें बताइए कि आपको वीडियो कैसे लग रहे हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, ख्याल रखिए, मस्त रहिए, जरूरी बात पढ़ते रहिए। धन्यवाद।